नमस्कार दोस्तों, THAKUR ORCHARD यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से मैं आपको एक नई टेक्निक और नया तरीका बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम मैंने दिया हुआ है एस सर्जरी, स्किन सर्जरी। और जिस पे ये हमने जो है लास्ट ईयर किया था यहाँ पे। अब इसको खोल के हम देखते हैं कि इसने अपना रिज़ल्ट किस तरीके से दिया हुआ, क्योंकि जो ये वाला पोर्शन था हमारा ये बिल्कुल ही ब्रेक हो चुका हुआ था। और इस पर जो है जो भी हमारा जैसे कैंकर या सडन रोग इस तरह से की शिकायत हो सकती थी, और इस चीज़ को जो है बचाए रखने के लिए हमने इसमें सर्जरी करी है, स्किन लगाया हुआ है। जैसे हमारे कोई ब्रेक हुए पौधे या कोई भी टूटे हुए पौधा होता है, उससे हमने स्किन को निकाला हुआ है और इस पर हमने लगाया है। तो ये हम देखेंगे कि भाई इसने किस तरीके से रिज़ल्ट इसका आया है। तो ये आप देख सकते हैं, जैसे ये वाला जो पोर्शन था हमारा, ये वाला यहाँ से लेके ये टोटली जितना भी पोर्शन था हमारा ये बिल्कुल खाली था। यहाँ से जो आ, जो हमारे पास ब्रांच थी वो ब्रेक हो चुकी थी, तो टूट चुकी थी। और ये पूरा पोर्शन जो हमारा इस ब्रांच को, इस टहनी को जो है सही तरीके से ले जाने के लिए और इस घाव को भरने के लिए जो हमने इस चीज़ का इस्तेमाल किया हुआ है, ये हमने दूसरे पौधे से ये स्किन निकाला हुआ है और इसको यहाँ पे लगाया और ऊपर से प्लास्टिक लगाया हुआ है। जो ये वाला पोर्शन यहाँ भी लगाया था ये, लेकिन ये यहाँ पे इसलिए नहीं जुड़ पाया क्योंकि यहाँ पे छोटे पीस लगे थे, इसलिए छोटे पीस शायद उन्होंने काम नहीं किया। और जो ये वाला हमारा जो पीस हमने जो लगाया था ये पूरा लगाया था, इसलिए ये इसने पूरा वर्क किया हुआ है। और ये आप देख सकते हैं, मैं साइड से भी आपको बताने की कोशिश करूँगा, दिखाने की कोशिश करूँगा। जैसे ये वाला जो पोर्शन है हमारा, ये देखिए यहाँ से हमारा स्किन जुड़ा हुआ था जो हमने दूसरे पौधे से निकाल के लगाए, और ये घाव काफ़ी बड़ा है, ये आप देख सकते हैं इतना लंबा घाव है और इस ये अच्छे तरीके से जो है यहाँ पे जुड़ चुका हुआ है। तो आप भी अपने जो ORCHARD में ये इस तरीके से जो अपने पौधों में इस तरीके से जो है जो आपके पौधे में घाव रहता है उसको उसकी भरपाई इस तरीके से कर सकते हैं। तो <clears throat> ये हमारा एक डेमो के तौर पर था और इस वीडियो को मैं एस सर्जरी पार्ट वन के तौर पर जो अपने चैनल में डालूँगा। और इसके बाद अभी जो हमारा फरवरी के बाद जो भी समय होगा हमारा ग्राफ्टिंग करने का, तो वो उस दौरान इस तरीके से जो भी है अभी हमारे पास जो पोर्शन बचा हुआ है ठीक करने के लिए, उसकी जो मैं पार्ट टू आपको जो है एस सर्जरी पार्ट टू जो वीडियो आपको बना के डालूँगा। तो तो आपको ये जो मेथड कैसे लगा, तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट कीजिए ताकि मुझे प्रोत्साहन मिलता रहे और आपको इस तरीके की नए नए टेक्निक में जो है अपनी वीडियो के ज़रिए आपको जो है भेजता रहूँ और बताता रहूँ। Thank you so much.